सबसे पहले तो मैं यह पूछती हूं कि इंद्रा जैसिंग होती कौन है मेरे से सवाल करने वाले मेरे क्या लगती है वो बलतकारियों की मा हो सकती है बलतकारियों की दिस्तदार हो सकती है मेरे कुछ नहीं लगती उसकी हिम्मत कैसे होई कि उसने मुझसे अपील की साथ साल मैं उससे मिली हूं कोट में बार बार मिली हूं उसने तो हमारा हाल चल कभी नहीं पूछा जब बलत ज़खा चलाते हैं सब मैं तो यह कहती हूँ कि अपनी रोटी रोटी चलाने के लिए कोई दो चार बलतकारीयों का माँ बाप को पकड़ ले कि इसकी रोजी रोटी चलती रहे मुझे इसको सजस करने की जरूरत नहीं है मुझे किसी की अनुसारान की जरूरत नहीं है एक कि इंद्राज शिंग ने ऐसे सवाल किया है मेरे ल pensa क्या है वह वग वह बलतकारियों की रिस्तदार हो सकते होग लोगों की उजन ऑप फोका जरा है और रेप रातकार हो रहा है आज ऐसे ही लोगों के ओजा से किसी को इंसाफ नहीं मिल रहा है ऐसे सोच वाले लोग खास कर महिला के नाम पे कलंख है इसको पूरे देश के बचीयों से इंसाफ मांगना चाहिए कि इसकी हिम्मत कैसी हुई कि उसने हम से सवाल किया कि माप करें देखिए इंद्रा जैसिंग को मैं जानता हूं मिले भी हैं लेकिन उनको हमें सलाह देने की जोड़त नहीं है जिस दरिंदों को फासी के लिए सासा से लड़ रहे हैं उचाते हैं कि एक मिनेट में इनको खतम कर दें ते इनकी सोच गलत है बलातकारियों की मां ह हो सकती है लिकि एक औरत होकर करके औरत का दर्द ना समझना यह बड़ी ना इंसाफी है बहुत गलत बात है तो अपने सब्दों से उनको क्या कहों लेकि बहुत गलत अवरत है इसको ऐसा नहीं कहना चाहिए उसको पता है कि हम सासा से इसी के लिए लड़ रहे हैं कि फासी आज भी चार दिन से कोट में दौड रहे है कि कहा थे उस समय जब घटना हुई थी क्या उनका अधिकार है हम लोग अधिकार ने है निभ्या का अधिकार ने है तो यह नहायत गलत ट्वीट किया है उसने अजो किया है बहुत गलत किया है झाल झाल